Hello friends, welcome back to Sandhya flavour junction. तो आज हम बनाने जा रहे हैं ये चिली पनीर की रेसिपी। जैसे कि मार्केट में dry chilli paneer बनता है, उसी स्टाइल में हम dry chilli paneer को बनाएँगे और वो भी बहुत कम सामान के साथ में। तो अगर आपको भी ये चिली पनीर पसंद है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि मेरी जब भी कोई नई वीडियो आए तो उसके नोटिफिकेशन आपके पास इसी तरह से आते रहें। तो चलिए जल्दी से बनाना हम इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो dry chilli paneer बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले ली है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने दो प्याज लिए हैं, एक बड़े साइज़ की और एक मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली है। और इस तरह से प्याज के जो ये स्लाइसेस हैं इनको हम अलग अलग कर लेंगे, क्योंकि जब भी हम चिली पनीर बनाते हैं तो उसमें प्याज का जो फ्लेवर आता है वो बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह से मैं सारी प्याज को अलग कर लूँगी। और ये मैंने प्याज को अलग से रख लिया है एक कटोरी के अंदर। और मैंने ली है दो कैप्सिकम और इसको इस तरह से हम काट लेंगे और इसके जितने ये सारे अंदर के बीज हैं इनको हम निकाल लेंगे। हमें इसके अंदर कोई भी सीड नहीं रखना। तो इस तरह से सारे सीड्स को हम निकाल लेंगे और इस शिमला मिर्च को हम मोटा मोटा काट लेंगे, जिस तरह से हमने प्याज को काटा है। तो इस तरह से हम इसके भी मोटे मोटे पीसीस काट लेंगे, क्योंकि कैप्सिकम और जो अनियन का जो फ्लेवर आता है वो चिली पनीर में बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से मैंने इसको मोटा मोटा शिमला मिर्च को काट लिया है और इसको भी हम रख लेंगे एक कटोरी के अंदर, क्योंकि हमारे को जो चिली पनीर बनाने में टाइम लगता है वो सिर्फ हमारे को वेजिटेबल्स काटने में ही टाइम लगता है। और इसके साथ में मैंने ले लिए हैं ये दो टमाटर, और टमाटर को भी हम इस तरह से काट लेंगे। अब हमारे जो टमाटर हैं इनमें हम देख सकते हैं कि काफ़ी बीज हैं और काफ़ी इसमें पल्प है, तो हम कोशिश करेंगे कि इसका पल्प जो है निकाल लें। तो ये टमाटर जो है हमारा थोड़ा छोटा है साइज़ में, तो इसके जो पल्प है हम निकाल लेंगे और बड़े टमाटर का भी हमने पल्प निकाल लेना और इसके जो पीस है हमने इतने बड़े रखने हैं। तो ये सारा मैं पल्प इसका निकाल लूँगी, क्योंकि एक्स्ट्रा हमें पल्प नहीं चाहिए, क्योंकि इसको हम dry chilli paneer बना रहे हैं इसलिए। और बस इसको इस तरह से हमने मोटे मोटे पीसेस इसके भी कर लेने हैं टमाटर के। तो आप देख सकते हैं इतने बड़े बड़े हम इसके पीस रखेंगे। और ये मैंने ले लिया है आधा किलो पनीर। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा पनीर रख सकते हैं। और पनीर के जो टुकड़े हैं वो भी मैं मोटे मोटे रखूँगी, क्योंकि इस तरह से जो dry chilli paneer है उसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आता है। आप चाहें तो थोड़े बारीक पीस भी रख सकते हैं। अब मैंने मोटे पीस इसलिए रखे हैं क्योंकि मैं इनको करूँगी फ्राई, और फ्राई करने के बाद क्या होता है कि जब ज़्यादा छोटे पनीर के पीसेस होते हैं तो वो कई बार जो होते हैं हमारे पनीर टूट जाता है, इसलिए मैंने मोटे मोटे इसके पीस इस तरह से कर लिए हैं, आप देख सकते हैं।
इस तरह से सारे मैंने पनीर के टुकड़े कर लिए हैं। अब बस हमने इसको एक बोल में ले लिया है और बोल के अंदर हमने डाल दिया है ये एक से डेढ़ चम्मच मैंने ये डाला है इसमें कॉर्नफ्लावर। और कॉर्नफ्लावर हमने बहुत ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि हमारे को कॉर्नफ्लावर दिखता नहीं है, लेकिन उसके ऊपर बस एक हल्की सी कोटिंग इसकी कॉर्नफ्लावर की आ जानी चाहिए। चम्मच से हम बिल्कुल नहीं चलाएँगे, इस तरह से हम हल्का सा इसको मैश कर लेंगे ताकि जो कॉर्नफ्लावर की जो कोटिंग है वो पनीर के ऊपर आ जाए। अब बस सिंपल हमने इस ऑयल को गर्म कर लिया है और इसके अंदर डाल देंगे हम अपने ये पनीर के टुकड़े जो हमने डस्ट करके कॉर्नफ्लावर के रखे हुए हैं। तो बस इनको अच्छा सा एक गोल्डन कलर आने देंगे और इसमें चम्मच बिल्कुल नहीं लगाएँगे क्योंकि चम्मच चलाने से क्या होता है कि कई बार हमारा पनीर जो है टूट जाता है। तो बस इस तरह से बहुत ज़्यादा हमने इसको डार्क कलर भी नहीं देना, नहीं तो हमारे जो पनीर के पीसीज हैं वो थोड़े से हार्ड हो जाएँगे। हल्का हल्का सा बस हमने इनका कलर चेंज करना है, दैट्स इट. और बस हमारे जो ये पनीर हम देख सकते हैं अच्छा सा इनका कलर आने लग गया है। तो इस तरह से हम सारे पनीर को फ्राई कर लेंगे। तो ये काफ़ी हद तक हमारा जो पनीर है अच्छा सा कलर इसका आ चुका है। हम सारे पनीर को एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसी ऑयल के अंदर बाकी की जितनी वेजिटेबल्स हमने जो काट के रखी हुई है, बस उसको भी हम कर लेंगे फ्राई। तो मैंने ये उसी ऑयल के अंदर प्याज डाल दिया। अब प्याज को भी हम ट्रांसपेरेंट करेंगे, बहुत ज़्यादा हम पकाएँगे ही नहीं। हल्का सा इसका बस कलर चेंज करना है हमने। एक से दो सेकंड के लिए हमने बस प्याज का कलर चेंज करते ही हमने प्याज को भी निकाल लेना है। ये देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है, अब ये ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। अब हम प्याज को कर लेंगे साइड में, इसको भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और ड्राई पनीर जो है ये बहुत जल्दी से बन जाता है, बस इसमें जो टाइम लगता है वो वेजिटेबल्स के काटने के लिए लगता है और ज़्यादा टाइम इसको लगता नहीं। और उसी ऑयल के अंदर मैंने ये शिमला मिर्च भी डाल दी है, इसको भी हम एक से दो मिनट के लिए बस हल्का सा इसका कलर चेंज करेंगे। और बस इसका कलर चेंज हो चुका है। और अगर आपको शिमला मिर्च थोड़ी पकी हुई चाहिए तो आप इसको थोड़ा सा और पका सकते हैं। मुझे बस इतना ही पका हुआ जो है शिमला मिर्च अच्छी लगती है इसके अंदर, तो मैंने इसको हल्का सा इसका कलर चेंज करके निकाल लिया है। तो बस इस कैप्सिकम को भी हम कर लेते हैं साइड में। और जो ये कुकिंग ऑयल जो हमारा बचा है इसी के अंदर हम बाकी की जो हमने रेसिपी बनानी है इसी ऑयल के अंदर हम बनाएँगे। तो इसमें मैंने थोड़ा सा डाला है ज़ीरा, आप चाहें तो ज़ीरा अवॉइड कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसमें जिंजर गार्लिक डाल सकते हैं, पर मैं इसको जिंजर गार्लिक के बिना बना रही हूँ क्योंकि बच्चों को मेरे पसंद नहीं है इसलिए। तो थोड़ी सी जो मैंने प्याज डाली है इसके अंदर, इस प्याज को हमने कलर चेंज नहीं करना है इसका, हल्का सा इसको बस सोटे करेंगे, ट्रांसपेरेंट रखेंगे इस प्याज को।
तो ये प्याज भी हमारी ट्रांसपेरेंट हो चुकी है और इसके अंदर मैंने डाल दी है टमाटर जो मैंने पहले काट के रखे हुए थे। और इसके साथ में हम डाल देंगे टमाटर के साथ में नमक। नमक हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे जितना नमक हम खाना पसंद करते हैं। और नमक मैंने इसलिए सबसे पहले इसमें डाल दिया क्योंकि टमाटर हल्के से सॉफ्ट हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा हमने इन टमाटरों को नहीं पकाना है। तो मेरे बच्चे जो हैं टमाटर को निकाल करके साइड में कर देते हैं, इसलिए मैंने टमाटर को थोड़ा सा ज़्यादा सॉफ्ट करा है, लेकिन अगर आप खा लेते हैं तो टमाटर को बिल्कुल हल्का सा सॉफ्ट करिएगा। तो इस तरह से देख सकते हैं आप, मेरे टमाटर जो हैं अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस इसके अंदर हमने कुछ नहीं करना, थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें स्पाइसेस। और मैंने ये आधे चम्मच से भी कम इसमें हल्दी पाउडर डाला है। और इसी के साथ मैंने डाल दी है ये एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और हमने स्पाइसेस इसके अंदर बहुत ज़्यादा नहीं डालने हैं, हम कम स्पाइसेस के साथ में इस सब्जी को बनाएँगे। और ये मैंने डाली है आधा चम्मच इसमें मैंने डाली है ये चिंग चटनी। और इसमें मैं तीन से चार चम्मच इसमें डाल दूँगी केचप, क्योंकि केचप का इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और बच्चों को बहुत अच्छी लगती है इस तरह से। तो ये मैंने तीन से चार चम्मच इसमें बड़े केचप के डाले हैं और बस इन सबको करेंगे मिक्स। बहुत ज़्यादा हम इसके अंदर स्पाइसेस नहीं डालेंगे क्योंकि इन सब मसालों का ही बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और बस जितने हमने जो वेजिटेबल्स हमने फ्राई करके रखी थी, अब इसके साथ में हम वो ऐड कर देंगे और इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे हम, क्योंकि हम ये बना रहे हैं dry chilli paneer, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो रेस्टोरेंट में काफ़ी सारे इसके अंदर सोया सॉस या काफ़ी सारा जो सामान डालते हैं, लेकिन हम इसको होममेड बना रहे हैं और मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ ख़ास तौर से। तो ये एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में बनती है। आप इस तरह से कम मसालों के साथ में आप इसको ट्राई करिएगा, बच्चों को बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि हमने ये घर पर बनाया है। उनको बिल्कुल जो टेस्ट है बिल्कुल मार्केट जैसा आएगा। अब बस इसको अच्छे से हमने कर लेना है मिक्स और आप देख सकते हैं कि इसका कलर जो है बहुत ही अच्छा आ रहा है और बहुत कम मसाले और बहुत कम सामान के साथ में हमने ये पनीर को हमने बना करके तैयार कर लिया है। तो बस एक से दो मिनट इसको हाई फ्लेम पे हम पकाएँगे। तो बस एक से दो मिनट के लिए हम इसको पकाएँगे जब तक इसका ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। तो हम देख सकते हैं ऑयल सेपरेट हो चुका है। तो ये हमारी रेसिपी जो है अच्छी तरह से पक चुकी है और हम देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कलर आया है। तो बस गर्मा गर्म करते हैं इसको डिश आउट और मैं आपको बताती हूँ कि ये डिश आउट करने के बाद कितनी अच्छी लगती है रेसिपी। तो मैंने ये बना करके तैयार कर लिया है dry chilli paneer एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में। आप इसको ट्राई कर सकते हैं बच्चों के लिए। आप इसको बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं या फिर बच्चों को इस सब्ज़ी का रोल भी बना करके दे सकते हैं, वो भी उन्हें बहुत पसंद आता है। और ये बच्चों को बहुत अच्छा लगता है, इसमें बहुत सारी वेजीज हैं तो बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा है। और बल्कि बाज़ार से मंगा करके खिलाने से अच्छा है, क्योंकि अभी बरसातों का जो मौसम चल रहा है उसमें हम जानते हैं कि काफ़ी बैक्टीरिया बाहर पाए जाते हैं और बहुत सारा इन्फेक्शन बाहर मिलता है। तो घर में बनाइए, बच्चों को हेल्दी खिलाइए ताकि बच्चों की हेल्थ भी अच्छी रहे। तो बहुत अच्छी रेसिपी है, आप बच्चों के लिए ज़रूर से ट्राई करिएगा। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि मेरी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास पहले से ही आ जाए। तो मैं अब चलती हूँ, मिलूँगी आपको एक नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए okay, bye bye, thanks for watching.